पिछले तीन साल से नियुक्ति का इंतजार कर रहे ओबीसी चयनित शिक्षकों का सब्र अब जवाब दे चुका है। वो शिक्षक नियुक्ति प्रक्रिया में आरक्षण से जुड़ी विसंगतियों को समाप्त कर शीघ्र नियुक्ति की अपनी मांग को लेकर करीब पंद्रह दिनों से भोपाल में डटे हुए हैं। राजधानी के लोक शिक्षण संचालनालय के सामने ओबीसी चयनित शिक्षक नियुक्ति की मांग को लेकर रोज धरना प्रदर्शन कर रहे हैं। रविवार से ओबीसी चयनित शिक्षकों ने क्रमिक भूख हड़ताल की प्रक्रिया भी शुरू कर दी है। उनका कहना है कि चाहे कुछ भी हो जाए, इस बार नियुक्ति पत्र लेकर ही जाएंगे। कई चयनित शिक्षकों की गर्मी के कारण तबीयत भी खराब हो रही है। वो अस्पताल में ग्लूकोज चढ़वाकर फिर से धरना प्रदर्शन में शामिल हो जाते हैं। ओबीसी चयनित शिक्षकों का कहना है कि परीक्षा पास कर क्वालिफाई किए हैं, इसके बावजूद शासन की ओर से कोई भी अधिकारी उनकी समस्याओं को सुनने नहीं आ रहा है। तेज धूप में भी वो विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं और उनका हौसला तनिक भी कम नहीं हुआ है। वहीं रविवार से वो क्रमिक भूख हड़ताल कर विरोध जता रहे हैं। उनका मानना है कि सरकार का ध्यान शिक्षा पर बिल्कुल नहीं है, तभी तो उनकी इस तरफ किसी का भी ध्यान नहीं जा रहा है। सोमवार को चयनित शिक्षक स्कूल शिक्षा राज्य मंत्री इंदर सिंह परमार से मिलकर ज्ञापन सौंपने की तैयारी में है। वो स्कूल शिक्षा राज्य मंत्री से शीघ्र नियुक्ति की गुहार लगाएंगे।